बहुत सारी चीज़ें आपको पता है चल रही हैं, उनमें किन ताकतों का हाथ है किन का नहीं है वो जग जाहिर है, उनमें कोई बताने वाली बातें नहीं है, ठीक है। कितने सारे हमारे जो टीचर्स हैं उनको पोच किया गया, कितने सारे टीचर्स जब वो यहाँ पे थे उनको पोच करने की कोशिश करी गई। जितने भी टीचर्स आपके रिस्पेक्टिव बैचेस में अलग-अलग बैचेस में पढ़ा रहे हैं उन सबको पोच करने की कोशिश करी गई, ये सबको पता है, ठीक है। हर एक को अलग-अलग जगह पे बुला के अलग-अलग जगह पे मीटिंग्स करके, ठीक है, वो सबको पता है, ये बताने वाली बातें नहीं है, ठीक है। हाँ, सबको पता है, सबको पता है। मैं इन बातों में ना जाके <clears throat> बातों में ना जाके आप अपने ड्रीम की तरफ ध्यान दीजिए, आप अपने ऊपर फोकस रखिए, ठीक है। आप किसी भी टीचर से बात करेंगे वो यही जवाब देगा कि हमें भी बुलाया गया था, हमें भी ये बोला गया था। मैं अगर पर्सनली अपनी बात करूं तो ऑब्वियसली हमें भी बुलाया गया था, हमें भी बोला गया था कि बताइए कितने एक्स आपकी सैलरी इंक्रीज करी जाए, कितने X which where X is in crores, ठीक है, एडवांस दिया जाए, ठीक है। और जो नया वर्टिकल वो सो कॉल्ड बिल्डअप कर रहे हैं नई कंपनी में, उसमें रेवेन्यू में कितना आपका शेयर रखा जाए, ठीक है। बट इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। pw सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के प्यार के ऊपर चल रहा है, ध्यान उस पे रखें, ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई के ऊपर रखें। किसी भी प्रकार में कोई भी चीज़ हो आपका ध्यान डाइवर्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। कई ऐसे लोग हैं, ठीक है, आप कोई भी बात कर सकते हैं, जैसे आप हैं, मैं हूं, हम सारे नॉर्मल ह्यूमन बींग्स हैं, ठीक है, we all are same, ठीक है। आप घर में खुश होते हैं, उदास होते हैं, किसी और तरह का कोई इमोशन शो करते हैं, मान लीजिए आप किसी दिन इमोशनल हो जाएं, ठीक है, तो आपके घर में जितने भी मेंबर्स हैं, ठीक है, वो आपको चुप कराएंगे, आपको गले लगाएंगे और आपको कहेंगे चुप हो जा, है ना। किसी एक पर्टिकुलर सर के साथ है, क्या हुआ कि अपने घर में बैठे हुए हैं, ठीक है, और ऐसा लग रहा है कि वो इमोशनल हो रहे हैं, उनके घर में बैठे हुए कैसे किसी ने उनकी वीडियो बना ली, कैसे बना ली यार? आप अपने घर में इमोशनल होते हैं तो क्या आपके घर पे आपकी वीडियोस बनाई जाती हैं? मैं अपने घर पे इमोशनल होता हूं तो क्या मेरी वीडियोस बनाई जाती हैं? क्या अलख सर अपने घर पे इमोशनल होते हैं तो क्या उनकी वीडियोस बनाई जाती हैं? नहीं बनाई जाती हैं। वो कैसे किसी ने किसी टीचर के घर पे बैठे हुए, चेयर पे बैठे हुए एक वीडियो बना ली, उसके बाद कैसे उसके ऊपर एक सैड सॉन्ग का ट्यून सी लगा के उसको यूट्यूब पे एक चैनल पे डाल दिया गया? कैसे हुआ वो, कैसे हुआ? क्या ऐसा हो सकता है? क्या आपके साथ ऐसा हो सकता है? क्या मेरे साथ ऐसा हो सकता है? क्या अलख सर को पिछले इतने सालों में क्या सर कभी इमोशनल नहीं हुए होंगे? डेफिनेटली हुए होंगे, we all are human beings. But क्या वो वीडियोस हम लोग यूट्यूब पे पोस्ट करते हैं? नहीं, ठीक है। हमारे पास बच्चों का अथाह प्यार काफी है, काफी है हमारे सरवाइव करने के लिए, हमारे रहने के लिए, ठीक है, बहुत है, ample amount of, I would say it's a good mixture of, uh, money and, uh, प्यार, ठीक है, जिसमें प्यार का डेफिनेटली बहुत बड़ा रोल है, ठीक है।
जिस तरह का ट्रीटमेंट अलख सर को देखना पड़ा पिछले कुछ दिनों में, ठीक है, ये आ, सोच से परे है, सोच से परे है, ठीक है। कोई एक टीचर कह रहे कि सर हमारे पास तो दाल रोटी खाने के भी पता नहीं मेरे पास पैसे हैं कि नहीं है। सर करोड़ों रुपए का बैंक बैलेंस है आपके पास, जिसमें करोड़ों रुपए का ट्रांजैक्शन हुआ है पिछले एक महीने में आपके बैंक में, ठीक है। We have that proof with us, we have that proof. आपके अकाउंट में दस रुपए भी किसी के अकाउंट में डाले जाते हैं, चाहे वो यूपीआई से डाले जाएं, एनईएफटी से डाले जाएं, आरटीजीएस से डाले जाएं, तो एक उसका ट्रांजैक्शन आईडी होता है जिसमें यह पता चलता है कि किसने पैसे डाले हैं, किसको डाले हैं, ठीक है। और अमाउंट तो ऑब्वियसली आता ही है, वो हमारे पास है सर। क्या बता दें बच्चों को, बता दें क्या? अलख सर जो आपके साथ हर सुख दुख में खड़े रहे, आपके साथ भी और हमारे साथ भी, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, कि आपके साथ थे और हमारे साथ नहीं थे, ठीक है, तो खड़े रहे। आज उनको ये चीजें देखनी पड़ रही हैं, ये सही नहीं है सर। चंद पैसों के लिए, ठीक है, ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है। आपको जाना था, आप जा सकते हैं, दरवाजे तो किसी ने बंद नहीं किए हुए थे, ठीक है। आपकी जब हमसे भी मीटिंग हुई थी तो आपने क्या बात बोली थी? हमने जब बोला कि आप जब छोड़ के जाएंगे तो क्या बात बोलेंगे आप, क्या बात बोलेंगे? तब आपने यही बोला था ना, हम बोलेंगे pw बहुत बड़ा हो गया है, pw के वर्टिकल्स बहुत ज़्यादा खुल गए हैं, ठीक है। तो मैंने कहा था बच्चे विश्वास नहीं करेंगे इन बातों पे, और आज वही होता हुआ नजर आ रहा है सर। पैसों के बिना पे बनाई गई ये इमारत ढहती हुई नजर आ रही है सर। क्या नहीं मिला सर इस कंपनी से, क्या नहीं मिला आपको इस कंपनी से? पैसा, अथाह प्यार, पावर, क्या नहीं मिला? प्रतीक सर, अलख सर हर सुख दुख में आपके मेरे हमेशा खड़े रहे, एक आवाज पे, एक मैसेज पे, एक कॉल पे। ऐसा नहीं करना चाहिए था सर आपको, ऐसी चीजें आपको शोभा नहीं देती हैं। बच्चों की नज़र में जो ग्राफ आपका गिरता हुआ दिख रहा है, ये आप डिजर्व नहीं करते थे सर। बट शायद पैसों की चकाचौंध इतनी थी जो बैंक बैलेंस में अभी नज़र आ रही है, करोड़ों, करोड़ नहीं है सर, वो करोड़ों हैं। आप चाहते हैं कि क्या हम उनको पब्लिक डोमेन में डालें? आप बताएंगे तो हम डाल देंगे। ट्रांजैक्शन डिटेल्स किस डेट की थी, इस कंपनी में रहते हुए आपने उनसे एडवांस लिया है और काफी दिन पहले से एडवांस लिया हुआ है, पता है ना सर आपको? लोग कहते हैं कि हमारे पास दाल रोटी खाने के पैसे नहीं है, करोड़ों रुपए का बैंक बैलेंस होने के बावजूद भी क्या आपके पास दाल रोटी खाने के लिए बैलेंस नहीं है? ऐसी कौन सी दाल रोटी खाते हैं सर आप, क्या आप बताएंगे?
सोचा नहीं था कि ये चीज़ें कभी आपको बोलनी पड़ेंगी। क्या पैसा वाकई प्यार से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या? जब आपसे बोली गई हैं बातें कि बच्चे ये सब जो आप इमेजिनरी रीजंस बना रहे हैं, वर्टिकल ज़्यादा होने के कारण नीट और जेई पे ध्यान नहीं है, ठीक है, जो इमेजिनरी हैं आपके, ठीक है, इनको नहीं मानेंगे। तो आपने इसी कंधे पे हाथ रख के बोला था, घबरा मत, हमारे पीछे एक कंपनी है, इतने यूट्यूब चैनल्स बनाएंगे, इतना परसेप्शन क्रिएट करेंगे, क्योंकि चैनल्स हमारे हैं, यूट्यूब को कैसे मैनिपुलेट करना है पूरी कंपनी है ना, इसी कंधे पे हाथ रख के बोला था ना सर आपने, कुछ नहीं कर पाई सर वो कंपनी। और इतना पैसों का नशा सही नहीं होता। आपको जाना था, आप जा सकते थे सर, किसी ने नहीं रोका था। रोका था तो एथिकल ग्राउंड्स पे रोका था। जब मैंने आपसे पूछा ये करने, ये सब करने की क्या ज़रूरत आ पड़ी, तो आपने मुझे एक जवाब दिया था, इस बैच में इतने बच्चे हैं और हमारी सैलरी ये है, और कोई इंसिडेंट नहीं डिस्कस किया था। पैसा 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 पैसा। सर ये बातें कैसे भूल गए सर आप? इसी कंपनी ने बनाया है आपको, इसी कंपनी ने। आज से जब pw में आए थे उससे काफी साल पहले से आप पढ़ा रहे हैं। कितनी कंपनियों के ओनर हैं सर जो पास्ट में आपके साथ रहे हैं और आपके लिए चार चार लाइनें भी आपकी तारीफ में बोली हों। है कोई 2014 की रिकॉर्डिंग, है कोई 2016 की रिकॉर्डिंग, 17 की रिकॉर्डिंग, 18 की रिकॉर्डिंग? नहीं है ना सर। शायद अलख सर से यही गलती हो गई, शायद यही गलती हो गई, बट याद रखिएगा, तुम एक alakhpandey लेके जाओगे वो हजार alakhpandey खड़ा कर देगा। सब पर्दाफाश हो चुका है कि ये sankalp नहीं साजिश है। ये हमारे बच्चों का पिछले जो 40-45 दिन बचे हैं उनका फ्यूचर खराब करने का, उनका ड्रीम उनसे दूर ले जाने की ये साजिश है। आप कह रहे थे कि ऐप में हम किसी से भीख मांग के ऐप बनवा लेंगे। जो कंपनी आपके लिए सैकड़ों यूट्यूब के चैनल्स खोल रही है, जो कंपनी सैकड़ों यूट्यूब के क्रिएटर को मेल भेज रही है जो पब्लिक डोमेन में आ चुके हैं कि आप हमारे साथ कोलैबोरेट कर लें, ठीक है, ये तो पब्लिक डोमेन में है सर। कब तक झूठ बोलोगे, कब तक छुपाओगे उन पैसों को? आपकी अगर इच्छा है तो मैं with the name of the teacher क्या वो ट्रांजैक्शंस डिटेल बता दूं क्या सबको, इन बच्चों को बता दूं? अगर आप मुझे इजाजत देंगे तो मैं बता दूंगा सर। डेट्स भी याद है सर मुझे ट्रांजैक्शन की।
एक ये, ये डेट थी ना वो, और एक लॉन्च से पहले की डेट, यही है ना जो एडवांस आ रहा है धीरे धीरे। बताएं सर, झूठे एलिगेशंस के बिना पे जो आप इमारत खड़ी करने की कोशिश कर रहे थे वो ढह गई है सर। आपने सोचा कि आप यूट्यूब को एलिमिनेट कर लोगे, आप बच्चों के परसेप्शन को एलिमिनेट कर लोगे, आप बच्चों के प्यार को एलिमिनेट नहीं कर सकते। सोचा नहीं था। जितने आपके अकाउंट में पैसे हैं ना अभी, उनको काउंट करने के लिए भी कि कितना बड़ा नंबर लिखा हुआ है, मेरे को ऐसे देखना पड़ा, dash zero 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 zero, पता नहीं कितने जीरो थे। वो जो पैसे दिख रहे हैं उसका 95% से ज़्यादा हिस्सा पिछले एक से डेढ़ महीने के अंदर ट्रांजैक्ट हुआ है सर आपके अकाउंट में किसी एक कंपनी द्वारा। मैं फिर आपसे एक ही क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, क्या वो ट्रांजैक्शन डिटेल्स हमारे इन प्यारे बच्चों को बता दी जाएंगे? आप एक अभी वीडियो आया था आपका जिसमें आप इमोशनल हो गए थे और वो रिकॉर्डेड वीडियो था सर। आपने उसके शुरू में बोला कि हम सारे एलिगेशंस का आंसर देंगे, और वो रिकॉर्डेड वीडियो में कुछ हुआ तो है नहीं सर, आपने किसी एलिगेशन का आंसर नहीं दिया। और as a human being we all go through a sea of emotions, but कभी हम वो वीडियो पे लेके थोड़ा आते हैं सर। अलख सर का देखा कभी आपने? उन्होंने अपने इमोशंस को सबके सामने रखा, नहीं रखा ना? हमें देखा कभी? नहीं रखा ना? आज भी आपको जवाब दे रहे हैं तो प्यार से दे रहे हैं। सच को बताने के लिए ड्रामा करने की जरूरत नहीं होती सर। झूठ को इम्प्रिंट करने के लिए साम दाम दंड भेद लगाना पड़ता है, जो आप लगाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये sankalp नहीं, साजिश है। और मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि कभी अपनी लाइफ में सत्यमेव जयते को यूज मत करिएगा, क्योंकि आपने सबसे झूठ बोला, pw से भी और बच्चों से भी। और ये आप भी जानते हैं, आपका बैंक बैलेंस बता रहा है, वो ट्रांजैक्शन जो पिछले एक डेढ़ महीने में हुई है वो बता रही है। ये इस कंपनी में रहते हुए एडवांस लिया है सर आपने करोड़ों का, इस कंपनी में रहते हुए। अब ये मत कहिएगा ओहो मेरे अकाउंट में करोड़ों रुपए पड़े हुए थे, मुझे तो पता ही नहीं था, ये मत कहिएगा। अकाउंट बंद भी करवा देंगे ना सर, तो उसके साथ आपका आधार लिंक था, आपका नाम लिंक था, आपका फोन लिंक था, ठीक है, सारी डिटेल्स बाहर आ जाएंगी सर। जितनी मर्जी प्लानिंग कर लें, झूठ कभी सच नहीं हो सकता।
और किसी बच्चे का अगर रिजल्ट का नुकसान हुआ ना तो फिर देखना सर आप, पूरा साल, पूरे पिछले दो साल से जो हम पढ़ा रहे हैं इन बच्चों के लिए ही पढ़ा रहे हैं, इनके रिजल्ट के लिए ही पढ़ा रहे हैं। आपको ये करने से पहले एक बार उन बच्चों के बारे में भी सोचना चाहिए था। इस साल नीट का रिजल्ट आया था ना, बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनका कहना था कि अगर एक नॉमिनल अमाउंट ऑफ फी नहीं होता pw का तो शायद हम, हमारा सिलेक्शन ना हो पाता। उन बच्चों का भी ख्याल नहीं आया सर आपको? नहीं आया एक बार भी ख्याल कि करोड़ों रुपए के सामने वो सारे बच्चे धूमिल हो गए सर। जेई एडवांस में आपकी बार रिजल्ट आया था, एक बच्चे ने बोला था मैंने घर की बकरी बेच के जो है वो चार हजार रुपये फीस दी थी। भूल गए सर आप उन सारे बच्चों को? नीट में एक बच्चा आया था, उसके घर की वीडियो थी, उसके हालात भूल गए सर आप? कैसे भूल गए सर? कैसा विजन अलाइनमेंट है सर ये? क्या बोला था आपने मेरे को कि हमने बीसियों कंपनी के सीईओ से बात करी है, है ना, तो अगर हमने ये कंपनी चुनी है तो ऑब्वियसली एडवांस भी दे रही है और सैलरी भी कई गुना बढ़ा रही है, और क्या, हाँ इतना रेवेन्यू होगा। रे-, रेवेन्यू में क्या बात कर रहे थे? कोर्स बिकेंगे, किताबें बिकेंगी, टेस्ट सीरीज बिकेंगी, उसमें जो रेवेन्यू होगा उसमें से आपका हिस्सा होगा। हमारा हिस्सा हमारे पास है सर, और वो बच्चों का प्यार है। लास्ट में आपसे सिर्फ एक सिंगल क्वेश्चन है, क्या वो ट्रांजैक्शन डिटेल्स बच्चों को दे दी जाए क्या? और बाकी बच्चे पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, पढ़ना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिजल्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।